अस्सलाम वालेकुम दोस्तों PST जो थर्ड फ़ेज़ है घोटकी में वो स्टार्ट हो चुका है। PST 3rd Phase के लिए नई वैकेंसी पोजीशन भी ली गई है। जो थर्ड फ़ेज़ है उसमें तकरीबन 40 तक के सब कैंडिडेट आ जाएंगे इंशाल्लाह। पूरे सिंध में PST और JEST का सेकंड फ़ेज़ मुकम्मल हो चुका है। अब थर्ड फ़ेज़ की तरफ गामज़न है सिंध गवर्नमेंट और इस थर्ड फ़ेज़ में कराची, हैदराबाद, शहीद बेनज़ीराबाद जो बड़े शहर हैं जहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा है वहाँ पर 50 तक के सब कैंडिडेट आ, आ जाएंगे इंशाल्लाह। और जहाँ पे कंपटीशन इतना ज़्यादा नहीं है, रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ पर इंशाल्लाह 40 तक के सब कैंडिडेट आ जाएंगे। और डिप्रीव्ड एरिया, अक्सर मुझे दोस्त, मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो पूछते हैं कि सर जो IBA Sukkur ने न्यू जॉब्स अनाउंस किए हैं क्या हम उसमें अप्लाई कर सकते हैं? तो डिप्रीव्ड एरिया 18 तालका हैं, वो मैं आपको एक दफ़ा फिर से बताता हूँ। वहाँ के कैंडिडेट सिर्फ अप्लाई करेंगे, वो फ्रेश हों चाहे उन्होंने पहले से अप्लाई किया हुआ हो, तो सिर्फ वो 18 तालका के कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। और उन 18 तालका में जितनी भी यूसीज़ हैं, एक तालका में तकरीबन 10 यूसीज़ भी होती हैं, आठ पाँच जितने भी यूसी हैं उस तालका के, वो तालके का पूरा तालका वहाँ पे अप्लाई करेगा। ठट्टा तालका है, यानी ठट्टा डिस्ट्रिक्ट में जो तालका हैं वो ठट्टा है, मीरपुर साखरो है, घोड़ोबरी है एंड केटी बंदर। सुजावल डिस्ट्रिक्ट में भी ये जो तालका इधर मेंशन है, जाति, खारोचन, मीरपुर बठोरो, शाह, यहाँ पे कुछ क्लियर नहीं है। तो जामशोरो में थानो बुला खान एंड मांझंद, टंडो मोहम्मद खान में कुछ तालका हैं, बदीन के कुछ तालका हैं, जैकबाबाद, कश्मोर, कंधकोट, सांघड़, सांघड़ और थर पारकर और कराची मलीर के कुछ तालका हैं। तो इस तरह से सिर्फ वही कैंडिडेट अब SUKKUR IBA के उस टेस्ट में अप्लाई करेंगे। बाकी ये जो नाम इधर मेंशन नहीं है यानी डिस्ट्रिक्ट और तालका, वहाँ के कैंडिडेट जो है वो अप्लाई नहीं कर सकेंगे।